मैं सबसे पहले शुरुआत विजय शंकर तिवारी जी आपसे कर रही हूं। एक फिल्म को फिल्म के तौर पर क्यों नहीं देखा जाता, उसे एक एजेंडे के तौर पर आजकल क्यों देखा जा रहा है?
देखो प्राची, कोई भी फिल्म केवल इंटरटेनमेंट के लिए नहीं होती है, उसके सामाजिक सरोकार भी होते हैं, उसमें सामाजिक प्रशिक्षण भी होता है, सामाजिक शिक्षण भी होता है। मैंने दक्षिण भारत में देखा है, मैं कर्नाटक गया और ऐसे कुछ प्रदेशों में गया, वहाँ लोग हिंदू बोल रहे थे। हमने कहा हिंदू हिंदी आपने कहाँ सीखी? उन्होंने कहा कि हिंदी फिल्मों के माध्यम से सीखी। यानी हिंदी फिल्में जो हैं वो केवल आपके मनोरंजन के लिए नहीं होती, वो सिखाती भी हैं, आपका केवल मनोरंजन नहीं करती हैं। अभी जो पॉजिटिविटी की बात हो रही थी कि ये पॉजिटिव है ये निगेटिव है, तो जो जो फुटेज डाला गया है, जिस फुटेज पर ये चर्चा हो रही है कि इस फुटेज को लेकर के आज भी भारतीय समाज के जनमानस ऐसा है कि वो अपने बच्चों के साथ, बेटियों के साथ नहीं देख सकते हैं। तो क्या ये इंटरटेनमेंट है क्या? क्या इसमें केवल एक यही फुटेज था जो डाल करके आप अपना अपने फिल्म का प्रमोशन करना चाहते थे? हम ये कहते हैं इसमें कहीं ना कहीं इनका एक मानस था, और मानस ये था कि ये हिंदू लड़की है और इस लड़की को किस रंग के कपड़े पहनाए गए हैं, अधोवस्त्र पहनाए गए हैं, भगवा। यानी सीधे सीधे मैं जो समझता हूं, मैं समझता हूं कि सीधे सीधे हिंदुओं को एक चुनौती देने की कोशिश की गई है कि हमने तो ये कर दिया, तुमको जो करना है वो कर लो।
नहीं तिवारी जी, इस देश में क्या मसले कम पड़ गए हैं जो अब अब एक फिल्म के गाने से ये सोच लेंगे कि वो हिंदू लड़की है और हिंदू लड़की है तो ये नैरेटिव सेट करने की कोशिश की जा रही है?
हम ये कहते हैं कि ये हमारा अधिकार है। प्राची, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, प्राची, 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 एक मिनट, देखो प्रा, प्राची, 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 देखो प्राची, एक मिनट, प्राची, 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 मैं ये कह रहा हूं आधार ये है, वो कौन है, दीपिका है ना, ये बड़ा आधार है।
कैसे सोचा आपने सर, क्या आधार है आपके पास?
मैं ये कहता हूं कि किसी भी चीज का विरोध करना ये मेरा अधिकार है। शाहरुख भी इन कह सकते हैं कि जिसको मेरी पिक्चर को देखना है देखे, जिसको न देखना हो न देखे, ये उनका अधिकार है। मेरा अधिकार है कि इस पिक्चर को मैंने पसंद करना है नहीं करना है, ये मेरा अधिकार है, ये समाज का अधिकार है।
नहीं, लेकिन विजय शंकर जी, आप पिक्चर को लेकर सवाल उठाइए ना, लेकिन ये नैरेटिव जो बनाया जा रहा है, ये नैरेटिव जो बनाया जा रहा है कि मुसलमान, हिंदू, भगवा रंग, मैं उसको लेकर आपसे सवाल पूछ रही हूं।
इस पिक्चर को हमने देखे नहीं देखे। देखो
और एक फिल्म को फिल्म के तौर पर देखिए ना, कंटेंट पर आपत्ति है आपको, आप इस पर आपत्ति उठाइए, लेकिन हिंदू मुसलमान से जोड़ेंगे सर तो मेरा सवाल खड़ा होगा आपसे।
मैं मैं वही कह रहा हूं, मैं मैं वही कह रहा हूं, मैं मैं वही कह रहा हूं। हाँ, मैं एक मिनट, हाँ एक मिनट, मैं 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 बिल्कुल करिए, बिल्कुल करिए, आपका अधिकार है प्रश्न खड़ा करना, बिल्कुल उठाना भी चाहिए। मैं कहता हूं ये पॉजिटिव शब्द हैं, और आप जब ईरान में जाते हैं, ईरान में हिजाब की बात होती है, हिजाब को लेकर के वहां हत्याएं हो रही हैं, तब हम नहीं बोलेंगे, ये हमारा पॉजिटिव नेचर है। तालिबान में बीच सड़क पर औरत को पत्थर से मारकर उसको उसकी हत्या कर दी जाती है। ईरान में तो अभी तक ये कल की समाचार है कि वहां पर हिजाब के पक्ष में खड़े होने वाले युवकों को तक फांसी तक दे दी गई। यानी ये, और उसके पक्ष में कोई नहीं बोलना, यानी वहां उसका विरोध करने वाला कोई नहीं है भारत में। और करेंगे तो उनके साथ में खड़े होंगे, उनको उनका समर्थन देंगे।
ठीक,
ये पॉजिटिवनेस है क्या?
हम्म,
इसको पॉजिटिवनेस, पॉजिटिवनेस कहते हैं? मैं कहता हूं हमारा देश है, हमारा एक सांस्कृतिक देश है, ये भगवा देश है, ये भारत है, ये भारत का सांस्कृतिक विरासत ऐसी है कि इस प्रकार की सोच को यहां पर नहीं माना जाता है। ये भारत जनमानस है।
अरे तो विजय, विजय शंकर जी, मैं जिस देश को जानती हूं उस देश में तमाम धर्मों के लोग बड़े ही प्यार से रहते हैं।
हम कहते हैं आप शाहरुख के साथ खड़े हो सकते हैं।
मैं जिस देश को जानती हूं उसमें किसी धर्म विशेष को या किसी रंग के साथ जोड़कर आपत्ति नहीं जताई जाती है। ये कौन से देश का आईना मुझे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल प्राची, प्राची एक, एक मिनट, हाँ मैं, मैं बता, मैं, मैं बता रहा हूं, मैं, ये भगवा जो आतंकवाद था वो कौन सा आईना था प्राची? जब भगवा आतंकवाद बताया गया था वो कौन सा था प्राची?
हम्म,
तो भगवा खड़ा किसने किया? ये, ये सेफरन, अ, टेररिज्म की बात किसने की?
ठीक है सर,
भगवा आतंकवाद, यानी आतंकवाद को आपने भगवा कर दिया।
हम्म, ठीक है, उन्होंने आतंकवाद को भगवा कर दिया तो अब भगवा रंग, भगवा रंग को लेकर आपत्ति हो जाएगी।
तो ये, ये हमने नहीं खड़ा किया है, ये जिन्होंने खड़ा किया है आज उनको विचार करने का विषय है।
और विजय शंकर जी, मैं फिर क्लियर कर दूं, ये पहला मामला नहीं है जब किसी फिल्म में किसी एक्ट्रेस ने भगवा रंग के कपड़े पहने हो, ऑरेंज रंग के कपड़े पहने हो, नियॉन ऑरेंज कलर है जो दीपिका पादुकोण ने पहना है, मैं क्लियर कर दूं आपको। लेकिन पहले शायद ये झंडे बुलंद नहीं होते थे, अब ये झंडे बुलंद हो जाते हैं। तहसीन पूनावाला जी, फिल्मों को फिल्मों के तौर पर क्यों नहीं रहने दिया जा रहा? ये क्यों शिकायतें बॉलीवुड से हो रही हैं कि उसके जरिए एक ऐसा नैरेटिव इस समाज में सेट हो रहा है जो सही नहीं है, जो गाने के कंटेंट को लेकर अभी तिवारी जी बोल रहे थे?
देखिए प्राची जी, सबसे अव्वल तो आपके शो में मुझे शिरकत करने का मौका मिला, इसलिए आपका शुक्रगुजार हूँ। दो या तीन चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ। मैं आपके, मैं आपके, मेरे से पहले जो प्रवक्ता बोल रहे थे मैं उनसे इत्तेफाक रखता हूँ। अगर आप किसी चीज़ को अपोज करना चाहते हो, आपको शाहरुख पसंद नहीं, दीपिका पसंद नहीं, आपका अधिकार है, बिल्कुल आपका अधिकार है, आप अपोज कीजिए। जो अधिकार आपके पास नहीं है वो आप दीपिका को गाली दीजिए। एक पूर्व सीबीआई अफसर ट्विटर पे दीपिका को के फोटोज लगा के कहता है कि क्या उसके पति उसे परमिशन देते इस तरह के गाने करने के लिए। यह अधिकार आपको किसी ने नहीं दिया है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री को यह अधिकार नहीं है कि जिस फिल्म को, जिस, जिस, अ, गाने को सेंसर बोर्ड ने पास किया है वो उस पर सुपर सेंसर बन के बने, बो, अ, बोले कि मैं इसे काट लूंगा, उसे ये अधिकार नहीं दिया।
हम्म
संविधान के नीचे वो भी आते और बाकी सब लोग आते। ये पहली बात। दूसरी बात, ये लड़ाई किसकी चल रही है प्राची जी? ये लड़ाई औरतों के हकों की चल रही है। एक महिला क्या पहने, किससे प्यार करे, किसके साथ वो फिल्म करे, किस तरह की फिल्म करे, ये सिर्फ उस महिला का अधिकार है। इस पे कोई भी संघ वाला, कोई भी और धर्म का व्यक्ति नहीं बोलेगा। वो महिला का अधिकार है। महिला क्या पहनना चाहती, वो बुर्खा पहनना चाहती है या बिकिनी पहनना चाहती, वो उसका अधिकार है, वो तय करेगी। ना उसका पति तय करेगा, ना उसका बॉयफ्रेंड तय करेगा, ना उसके माँ बाप तय करेगा। अगर वो अट्ठारह के ऊपर है, कोई तय नहीं करेगा, ना समाज तय करेगा। ये उसका अधिकार है और इस अधिकार के लिए हम खड़ा हो, हो, हो रहे हैं।
हम्म
ये बस महिलाओं को, आपको बस ये महिला है, ये इसके साथ काम कर रही है, ये अभद्र है। अगर आपको कोई चीज अभद्र लगती है तो शायद अभद्रता आपकी मानसिकता में। अगर आपको कोई चीज वल्गर लगती है तो वल्गैरिटी आपके आंखों में, और अगर लगती है तो मैं आपके अधिकार का, मैं आप, मैं आपका रिस्पेक्ट करता हूं, आप मत देखिए उसे, आंख बंद कर दीजिए।
नहीं तहसीन जी, आपने जो बात कही कि महिला है, महिला का अधिकार है, वो कुछ भी पहन सकती है, इस बात से कोई आपत्ति नहीं है।
जो भी पहनना चाहे 18 के ऊपर हो,
ये महिला का अधिकार है कि वो जो भी पहनना चाहिए उसका अधिकार है, उसे किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है।
जो भी, बिल्कुल नहीं,
लेकिन सवाल कंटेंट को लेकर तो हम उठा सकते हैं ना, क्योंकि हम ही कहते हैं कि फिल्में समाज का आईना होती हैं, जो फिल्मों में दिखाया जाता है वही बच्चे सीखते हैं, वही बड़े सीखते हैं।
बिल्कुल नहीं। मैं, मैं एक सेकेंड, आपको कोई फिल्म पसंद नहीं है, आप मत देखिए उस फिल्म को। आपको कोई किताब पसंद नहीं है, आप उस किताब को बंद कर दीजिए। आपको कोई न्यूज़ चैनल पसंद नहीं है, आप उस न्यूज़ चैनल का चैनल चेंज कर दीजिए। लेकिन आप न्यूज़ सेंसर, न्यूज़ चैनल को सेंसर करो, फिल्म को आप क्रिटिक, फिल्म को आप जला दो, किताब को आप फाड़ दो, यह अधिकार किसी ने आपको नहीं दिया। अगर आपको लगता है, अंबर को शायद लगता होगा ये फिल्म वो उसके परिवार के साथ नहीं देख सकती, ये उसका अधिकार है, ना देखे। मुझे लगता है मैं अपने परिवार के साथ देख सकता हूं, ये मेरा अधिकार है। किसी को बुली करने का अधिकार नहीं है। किसी को IndiaTV पसंद नहीं है, मुझे बहुत पसंद है। किसी को बंद करने का अधिकार नहीं है। हम इस अधिकार के लिए लड़ रहे हैं। आपको अगर, अगर आपको ये लगता है ये फिल्म एंटरटेनमेंट नहीं है, आपको ये फिल्म अभद्र लगती है, ये आपका अधिकार है।
ठीक है,
लेकिन एक महिला को यह कहना, मैं दोबारा से कह रहा हूं प्राची जी,
अधिकार है, अधिकार है तहसीन जी, लेकिन फिल्मों के नाम पर जो हो रहा है और जो कंटेंट के नाम पर हो रहा है उसको लेकर सवाल खड़े होंगे और शायद ये वो वक्त आ रहा है।
प्राची जी, मैं आपसे एक सवाल पूछते अपनी बात समाप्त कर रहा हूं। प्राची जी, क्या एक पूर्व सीबीआई डायरेक्टर को, क्या एक आईपीएस अफसर को दीपिका के उस फिल्म के गाने के पोजेस निकालकर ट्विटर पे डाल के यह कहने का अधिकार है कि आपके पति आपको इसी परमिशन क्यों देते?
हाँ
प्राची जी, क्या यह अधिकार है?
बिल्कुल तहसीन, ये अधिकार नहीं है।
ये इस देश के आईपीएस अफसर तय करेंगे कि महिला क्या पहनती है?
तहसीन जी, तहसीन जी बिल्कुल अधिकार नहीं है।
महिला ने बहुत लड़कर अपनी आजादी ली है, महिलाओं ने लड़कर अपनी आजादी ली है, मर्द नहीं कहेंगे महिलाओं को क्या पहनना है,
आपका ये एग्रेशन बहुत अच्छा लग रहा है सर, लेकिन मैं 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 भी इस बात को सपोर्ट कर रही हूं, मैं भी मैं भी इस बात को सपोर्ट कर रही हूं कि ऐसा किसी को करने का अधिकार नहीं है और कोई अगर ऐसा हो रहा है तो उस पर कार्रवाई होनी।
और मर्द नहीं बताएंगे महिलाओं को क्या पहनना है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।